हेलो दोस्तों, Myastroguide में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सन लाइन के बारे में या सूर्य रेखा के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपकी सन लाइन बताती है आपके नेम और फेम के बारे में, आपका सोशल एसोसिएशन या सोशल रिकॉग्निशन, आपका बेनिफिट फ्रॉम द गवर्नमेंट और आपका association with the government, benefit from the speculation, benefit from the government, आपकी पोजीशन के बारे में, आप किस लेवल तक जा सकते हो अपनी लाइफ में और आप कितना वेल्थ जो है वो क्रिएट कर सकते हो, आपके हुनर के बारे में, आपकी स्किल्स के बारे में बताती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक करके। देखिए, सबसे पहले क्या है कि सन लाइन या तो हाथ में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए और अगर हो तो बिल्कुल साफ सुथरी क्लियर कट हो, तभी जाकर के उसके रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे। दूसरी बात, कई लोगों के हाथ में सन लाइन होती है लेकिन लोग बोलते हैं कि हमें तो पैसा मिला ही नहीं, हमें तो नेम फेम मिला ही नहीं। देखिए, ये चीजें बाकी माउंट पे भी डिपेंड करती है, लेकिन इतना मैं जरूर बोलूंगा कि अगर आपके हाथ में एक अच्छी खासी सन लाइन है तो 90% केसेस में आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा। और अगर थोड़ी बहुत ही है आपके हाथ में सनलाइन, तब भी आपको सोशल रिकॉग्निशन मिलेगा, चाहे आप अपने यारों दोस्तों में फेमस हो या अपने पास पड़ोस में हो या आप किसी गांव में हो या किसी मोहल्ले में फेमस हो, मतलब आपका एक नाम तो जरूर होगा, ये बात तो लगभग कंफर्म है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ sunline. सबसे पहले तो ये जानते हैं कि सनलाइन होती क्या है। देखिए, कोई भी लाइन जो आपके कहीं से कहीं से भी निकले लेकिन आपके माउंट ऑफ सन यहां तक जाती है, माउंट ऑफ सन तक जाए यहां तक, उसे हम सन लाइन कहते हैं। तो एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो पहली तरह की जो सन लाइन होती है वो होती है जब कोई भी लाइन आपके ये माउंट ऑफ वीनस यहां से निकल के आपके माउंट ऑफ सन तक चली जाए, इस तरह से चली जाए, तो उसे हम कहते हैं कि ये सूर्य रेखा जो है ये शुक्र पर्वत से निकली हुई है। तो ऐसी सूर्य रेखा जिस किसी के भी हाथ में हो, ऐसे लोगों को जो है असली जो नेम और फेम मिलता है, असली जो ग्रोथ मिलती है, वो उनकी शादी के बाद कह लो या किसी फीमेल के एसोसिएशन में आने से मिलती है। मतलब अपोजिट सेक्स के संपर्क में जब व्यक्ति आता है, उसके साथ चाहे पार्टनरशिप करे, उसके साथ चाहे बिजनेस करे, चाहे उसकी सलाह ले या जैसे शादी करे, तब जाकर के आती है। यहां पे एक कंफ्यूजन है कि क्या मेल के लिए ही है ये या फीमेल, फीमेल के लिए भी है क्या, कि क्योंकि ये अपोजिट सेक्स की बात कर रहा हूं मैं, तो अगर कोई फीमेल होगी तो उसको मेल के साथ पार्टनरशिप करे या उसकी शादी होने के बाद उसको ग्रोथ मिलेगी, इस तरह से होता है। कई बार यह भी देखा गया है कि कुछ लोगों के हाथ में जो है वो ससुराल पक्ष से, जैसे कोई मेल होता है तो उसको ससुराल पक्ष से काफी प्रॉपर्टी मिलती है या उसको ससुराल पक्ष से का नाम लेकर के उसको जो है लाइफ में ग्रोथ मिलती है, या पुश्तैनी जमीन जायदाद भी मिलने के उसको चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, जिनकी जो लाइन है शुक्र पर्वत से शुरू हो सन लाइन। कई बार ऐसा देखा गया है कि ऐसे लोगों को जो है ना वो पुश्तैनी जमीन जायदाद भी मिलती है। अब चलिए बात करते हैं सेकंड जो सनलाइन है। देखिए दूसरी तरह की जो सनलाइन होती है, ऐसी सनलाइन जो आपकी जीवन रेखा, आपकी लाइफ लाइन ये है, यहां से निकल के कोई रेखा जो है वो माउंट ऑफ सन तक जाए तो उसे हम कहते हैं कि ये सन लाइन जो है वो जीवन रेखा से, लाइफ लाइन से निकली हुई है। तो इस तरह से जिनके भी इस तरह की जो सन लाइन होती है, ऐसे लोगों को जो है जिंदगी में नेम और फेम अपनी किसी स्किल्स, अपने किसी हुनर की वजह से मिलता है। कोई स्पेसिफिक इनमें हुनर होता है, कोई स्पेसिफिक स्किल होती है इनके अंदर जिसकी वजह से इनको नेम और फेम मिलता है। बस शर्त यह है कि इन लोगों को ना बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है अपनी लाइफ में, और ये लोग जो है ना किसी की सपोर्ट नहीं लेते, किसी की मतलब किसी का सहारा नहीं लेते, जो कुछ भी करना होता है इनको खुद करते हैं और जिसकी वजह से इनको नेम और फेम मिलता है। ये चित्रकार हो सकते हैं, ये कोई भी क्रिएटिव काम करने वाले हो सकते हैं, स्पोर्ट्समैन हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। इनके पास एक खासियत और होती है कि इनकी जो इंट्यूशन पावर है ना वो बड़ी जबरदस्त होती है। किसी भी होने वाली घटना की इंट्यूशन इनको पहले ही हो जाती है। अब आप बात करते हैं अगली तरह की जो सनलाइन होती है, वो होती है कोई भी सनलाइन जो आपके माउंट ऑफ मार्स यहां से निकल के जब आपके ये सन माउंट तक जाती है तो हम इसे कहते हैं कि ये जो सनलाइन है ये मार्स माउंट से निकली हुई है। तो इस तरह से भी जिसके हाथ में इस तरह की सनलाइन हो, ऐसे लोगों को जो सक्सेस मिलती है वो अपने डिटर्मिनेशन, अपने जुनून, अपने जिद्द की वजह से मिलती है। मतलब इनका जो काम के प्रति जिद्द होता है, इनका जो काम के प्रति जुनून होता है, उसकी वजह से इनको सक्सेस मिलती है। कोई भी ऐसा एडवेंचरस काम करें ये तो इनको बहुत ज्यादा सक्सेस मिलती है। ऐसे लोग जो होते हैं हर एक वो काम करते हैं जिसको दूसरे छोड़ देते हैं, दूसरे जिस काम से हार मान चुके होते हैं उस काम को करके ये लोग अपनी लाइफ में एक पोजीशन जो है हासिल करते हैं। लेकिन इनकी एक प्रॉब्लम रहती है कि इनको लाइफ में ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे इनको बहुत सारी, इनके लाइफ में एक प्रॉब्लम आएगी, दूसरी आएगी, इस तरह से इनको सामना करना पड़ता है। लेकिन सक्सेस इनके हाथ में होती है, मतलब ये सक्सेस को पाके ही रहते हैं क्योंकि इनके अंदर जुनून होता है, इनके अंदर जिद होती है। अब हम बात करते हैं चौथी तरह की सनलाइन, वो है जो आपकी माइंड लाइन, ये आपकी माइंड लाइन है, यहां से चल के सन माउंट तक जाती है, आपकी माइंड लाइन से निकलती है और सन माउंट तक जाती है। तो ऐसे लोगों को जो सक्सेस मिलती है, जो नेम और फेम मिलता है, जो रिकॉग्निशन मिलता है, वो अपनी इंटेलेक्चुअल स्किल की वजह से मिलता है, अपनी इंटेलिजेंस, अपनी बिजनेस स्किल्स की वजह से मिलता है। ऐसे लोग बहुत बड़े बिजनेसमैन, मार्केटिंग वाले लोग हो गए, या कोई भी ऐसा व्यक्ति जैसे जज वगैरह हो गए, जिन लोग जो अपनी इंटेलेक्चुअल स्किल का यूज करते हैं, इनको नेम और फेम मिलता है। बस एक शर्त तो रहती है कि इनको नेम और फेम जो है लगभग 35 इयर्स के बाद मिलता है, इनको बहुत छोटी एज में नेम और फेम इनको नहीं मिलता। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो सनलाइन है, ऐसी कोई भी सनलाइन जो आपकी हार्ट लाइन से निकले और माउंट ऑफ सन तक जाए, ये चौथी तरह की sunline होती है। तो जिसकी भी sunline हार्ट लाइन से निकले और माउंट ऑफ सन तक जाए, ऐसे लोगों को भी अब जो नेम और फेम मिलता है, जो वेल्थ मिलता है, वो अपने हुनर की वजह से मिलता है। बट इनको वो रिजल्ट जो है अपनी लाइफ में काफ़ी लेट मिलते हैं, काफ़ी डिले मिलते हैं, काफ़ी देरी के बाद मिलते हैं। उसका रीज़न एक ही है कि ये अपनी लाइफ में मेहनत करते जाते हैं और इनका दिल बड़ा भोला होता है, भोले किस्म के लोग होते हैं ये। तो इनका यूज़ जो है, इनकी स्किल जो है, उसका यूज़ जो है वो दूसरे लोग ज़्यादा करते हैं और इनकी असली पहचान जो है लाइफ के सेकंड हिस्से में देखने को आपको मिलेगी। अब नेक्स्ट तरह की जो sunline है वो होती है जब आपकी sunline यहाँ पे middle of the palm Rahu mount से निकल के माउंट ऑफ सन तक जाती है। तो जिस किसी की भी इस तरह की sunline होती है, ऐसे लोगों को स्पेकुलेशन से बहुत फायदा होता है, सट्टेबाजी से, शेयर मार्केट में ऐसे लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होता है। लेकिन राहु पर्वत बहुत ज्यादा खराब नहीं होना चाहिए। तो ये जितनी भी तरह की मैंने sunline बताई हैं आप लोगों को, ये अगर आपके हाथ में है 90% चांसेस है आपको सक्सेस मिलेगी, और 10% में अगर नहीं मिल रही है तो आपको उसका कुछ ना कुछ रेमेडीज, कुछ ना कुछ सॉल्यूशन लेना पड़ेगा। जैसे अगर आपकी sunline जो है शुक्र पर्वत से निकलती हो फिर भी सक्सेस नहीं मिल रही हो, तो आपको किसी फीमेल पार्टनर का एसोसिएशन लेना पड़ेगा, फीमेल की सलाह लेनी पड़ेगी, या किसी फीमेल के संपर्क में आने के बाद आपको ग्रोथ मिलेगी। और जैसे आपकी लाइफ, आपकी सॉरी आपकी sunline जो है वो अगर आपके माइंड लाइन से निकलती हो फिर भी सक्सेस नहीं मिल रही हो, तो इसका मतलब यह है कि अपनी जो इंटेलेक्चुअल स्किल है उसका यूज करिए। और ऐसे ही अगर आपकी sunline जो आपकी लाइफ लाइन से निकलती हो और माउंट ऑफ सन तक जाती हो और आपको फिर भी सक्सेस नहीं मिल रही हो, तो इसका मतलब ये हो गया कि आपके अंदर कोई हुनर है, कोई स्किल्स है जो छिपी हुई है, तो उस स्किल्स को आप बाहर निकालिए, उसको लोगों के सामने लाइए और अपनी स्किल्स को बढ़ाइए। इसी तरह से जिन लोगों के sunline जो है वो मार्स माउंट से निकलती है लेकिन सक्सेस नहीं मिल रही है, ऐसे लोगों को चाहिए कि वो थोड़ा सा पेशेंस रखे, थोड़ा अपने डिटर्मिनेशन से काम ले और डट के किसी भी परिस्थिति का सामना करे, तब जाकर के इन लोगों को सक्सेस मिलती है। तो होप वीडियो आपको अच्छा लगा है, वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा है, और वीडियो इंटरेस्टिंग लगा हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और पामिस्ट्री सीखने के लिए जो है चैनल में जाकर के आप प्लेलिस्ट में सारी वीडियो देख सकते हैं। मैं सीरीज वाइज एक एक वीडियो जो है डालता जा रहा हूं। Thank you.